हेलो बच्चों, welcome to Dr Shalu Classes। और आज हम Dr Shalu Classes में बेटा पढ़ने वाले हैं KINGDOM FUNGI। ठीक है, हम लोगों ने अपने प्रीवियस लेक्चर में मोनेरा एंड प्रोटिस्टा को फिनिश किया है और अब हम लोग फंजाई के बारे में डिटेल में NCERT की लाइन टू लाइन पढ़ेंगे, उसका मतलब समझेंगे और किसी भी लाइन को मिस नहीं करेंगे। लेकिन उससे पहले, लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आप मेरा चैनल लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिए बेटा। जिसने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिए, और जिन्होंने सब्सक्राइब कर लिया है बेटा वो आगे अपने फ्रेंड्स को हमारा च-, मेरा चैनल शेयर कर लीजिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हम NCERT को पहुँचा सकें। क्योंकि आपको पता है बेटा, हम यहाँ पर शुरू कर रहे हैं कि जहाँ पर आप लोगों को biology का वर्ड टू वर्ड समझाया जाएगा और यहाँ पर आप लोगों को एक रुपया भी पे नहीं करना है, तो जिसमें आपका बहुत सारा अमाउंट आप बचा पाओगे। और आगे जब एमबीबीएस के अंदर जाओगे और आपको वहाँ पे फीस पे करनी पड़ेगी या आगे आपको पैसों की ज़रूरत पड़ेगी तो आप उस पैसों को वहाँ इन्वेस्ट कर पाओगे। ठीक है, तो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लेना बेटा और शेयर कर देना। यहाँ पर आपको पता है मेरे चैनल पे आपको गारंटी मिल रही है कि आप 360 में से 360 नंबर लेके आएंगे और बोर्ड में भी आपके नंबर 95% से ऊपर आएंगे अगर आप मेरी इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करेंगे और रेगुलरिटी से मेरा चैनल देखेंगे। ठीक है, और हाँ, मेहनत ज़रूर करते रहना है बेटा, रेगुलर और हार्ड वर्किंग, दो चीज़ मुझे चाहिए आपकी। ठीक है, जो भी मैं यहाँ पे पढ़ाऊँ आपको लाइन टू लाइन उसको पढ़ना है, समझना है। कोई क्वेरीज हो तो आपको मुझसे पूछनी है, क्वेरीज को सॉल्व करना है, एक मिस्टेक बुक बनानी है जिसमें आपको अपनी सारी क्वेरीज को लिखना है, क्योंकि जब आप रिवीजन करेंगे और लास्ट में हमारे पास जब रिवीजन के लिए बहुत कम टाइम बचेगा तो हम उस मिस्टेक बुक को अच्छे से पढ़ सकें। ठीक है, और मेहनत करते रहना है। कहते हैं ना बेटा कि जो मेहनत करते रहते हैं सफलता भी उन पर फिदा हो जाती है, यानी सफलता भी उन्हीं को ही मिलती है जो मेहनत करते हैं। तो इसी के साथ हम स्टार्ट करते हैं अपना चैनल KINGDOM FUNGI। ठीक है बेटा, ये जो फंगस है, ये फंगस है आपको पता है ये बैक्टीरिया के साथ मिलकर डिकम्पोजिशन का काम करती है, इसलिए हम इसको डीकम्पोजर कहते हैं। डीकम्पोजर, डीकम्पोजर मतलब कि ये जो कॉम्प्लेक्स मटेरियल है उसको सिंपलर इनऑर्गेनिक मटेरियल में ब्रेक कर देती है। ठीक है, तो हमारे दो डिकम्पोजर हैं, एक तो फंगस डिकम्पोजर है और एक बैक्टीरिया डिकम्पोजर है। ठीक है बेटा, क्योंकि फंगस के अंदर, फंगस के अंदर कोई भी फोटोसिंथेटिक पिगमेंट नहीं होता है, तो जो फंगस है वो फोटोसिंथेसिस नहीं करती है, अपना खाना नहीं बनाती है। ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ बेटा, इसका मतलब ये हुआ कि जितनी भी फंगस है वो सब हिट्रोट्रॉफिक है, यानी अपना खाना खुद नहीं बनाती हैं और दूसरे पर डिपेंड करती है अपने खाने के लिए। इसके साथ ही फंगस बहुत सारी डिजीज भी कॉज करती है।
ठीक है। और कुछ फंगस हमारे लिए बेनिफिशियल भी है, जैसे कि हम ईस्ट का नाम ले सकते हैं, जो कि बेकरी में, बेकरी प्रोडक्ट्स बनाने में, अल्कोहल बनाने में बहुत ज़्यादा यूजफुल है। तो यहाँ पर हम फंगस की बहुत सारी वैरायटीज़ के बारे में पढ़ेंगे कि कौन सी फंगस कौन सा डिजीज़ कॉज करती है और एक्चुअली फंगस का जो स्ट्रक्चर है वो होता क्या है। क्या फंगस के पास सेलुलोज होता है, क्या फंगस वुड को खा सकती है, वुड को ब्रेक कर सकती है। तो इस यहाँ पर हम ये सब कुछ पढ़ेंगे बेटा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। The fungi constitute a unique kingdom of heterotrophic organism. एक फंजाई ऐसा किंगडम है, यूनिक वर्ड यहाँ पर यूज हुआ है बेटा, यूनिक। एक फंजाई ही ऐसा किंगडम है जिसमें सारे के सारे ऑर्गेनिज्म हेटेरोट्रॉफिक हैं, यानी अपना खाना खुद नहीं बना सकते हैं। अंडरस्टैंड बेटा? They show a great diversity in morphology and habitat. अलग अलग तरह के दिखाई देते हैं। मॉर्फोलॉजी, उनका एक्सटर्नल अपीयरेंस बहुत ही अद्भुत, बहुत ही अलग अलग होता है बेटा, बहुत ही डिफरेंट वैरायटीज में हमें फंगस मिलते हैं। इसके साथ उनका हैबिटेट भी अलग अलग होता है, उनके रहने की जगह भी बहुत ज़्यादा अलग अलग होती है। You must have been fungi on a moist bread and a rotten fruits. आप अपने घर में फ्रूट्स लेके आते हो, ब्रेड अगर काफ़ी दिनों तक रख जाए तो ब्राउन ब्राउन दिखती है ना बेटा, फंगस उसके ऊपर लग जाती है, फ्रूट्स भी सड़ जाते हैं। या फिर अगर आप आलू लेके आए हो, कई बार आप आलू को बीच में से कट करते हो तो आप देखते हो कि ब्राउन और ब्लैक स्पॉट आलू में दिखाई दे रहा है, वो भी फंगस के कारण है। कई बार व्हाइट कलर के आपको स्पॉट्स दिखाई देते हैं लीव्स पे, वो भी फंगस के कारण है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो फंगस है वो बहुत सारी डिजीज कॉज करती हैं और हमें डेली रूटीन में अपने घर में भी फंगस देखने को मिलती है। लेकिन जब भी हम फंगस की बात करते हैं ना, हमारे दिमाग में आता है मशरूम, हमारे दिमाग में सीधा ही आता है कि बस मशरूम। तो बेटा खाली मशरूम ही फंगस नहीं है, बहुत सारी फंगस है, ठीक है। तो मशरूम को हम याद कर लेते हैं, बाकी हमारे दिमाग में कुछ आता ही नहीं है। तो मशरूम ही अकेली फंगस नहीं है, बहुत सारी फंगस मिलती हैं। The common mushroom you eat and toadstools. हम दो चीज़ों को, दो फंगस हैं जिन्हें हम खाते हैं, इसके अलावा भी बहुत सारी फंगस हैं जिसे हम खाते हैं और जो कि बहुत महंगी भी मिलती हैं, वेस्टर्न कंट्रीज़ में खाई जाती हैं, जो कि बहुत ज़्यादा महंगी भी मिलती हैं। तो जनरली हम जो डेली रूटीन्स के अंदर लोगों को खाते हुए देखते हैं या फिर हम लोग खाते हैं, उसमें हम एक एग्जाम्पल लेते हैं अपना मशरूम का और दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं हम टोडस्टूल्स का, ठीक है। White spot seen on mustard leaves are due to parasitic fungus. ठीक है, मैंने बताया था कि कई बार पत्तियों पे, जो सरसों की पत्तियां हैं, जो मस्टर्ड की पत्तियां हैं, उन पे हमको सफ़ेद सफ़ेद पैचेस दिखाई देते हैं, ये फंगस के कारण है। लेकिन यहाँ एक वर्ड हुआ है पैरासिटिक, यानी जो फंगस मस्टर्ड की लीव पे रहती है उसका मोड ऑफ न्यूट्रिशन होता है पैरासिटिक, वो पैरासाइट बनकर उसको रहती है, फंगस को ही फायदा होता है और मस्टर्ड लीव्स को कोई फायदा नहीं होता, वो मस्टर्ड लीव्स को पूरी की पूरी फसल को खराब कर सकती हैं। तो यहाँ पर ये वर्ड इंपॉर्टेंट है बेटा, parasitic.
बेटा ज़्यादातर fungus, mostly fungus multi cellular होती हैं, बहुत सारी सेल्स की बनी हुई होती है। तभी तो फंगस के अंदर हम कहते हैं जो एक सेल है उसको हमने बोला हाइफी, ठीक है, एक सेल को हमने बोला हाइफी। और जब बहुत सारी सेल का जा, जाल आ जाता है आपस में तो उसको हम कहते हैं बेटा माइसीलियम। जो फंगस का मैं सेल वॉल का स्ट्रक्चर बताती हूँ। फंगस का जो सेल होता है वो अगर एक हाइफी से मिलकर बना हुआ होता है, लेकिन ऐसा बहुत ही कम होता है क्योंकि फंगस में बहुत सारी हाइफी एक नेटवर्क के रूप में रहती है जिसको हम माइसीलियम कहते हैं। इसलिए जो फंगस होती है वो बेटा मल्टी सेलुलर होती है, ठीक है। फंगस कैसी होती है बेटा? मल्टी सेलुलर। लेकिन अगर आपसे एक एग्जाम में आता है कि यूनिसेलुलर फंगस का एग्जाम्पल दो जो कि बहुत फेमस है और जिसको आप बहुत ज़्यादा एग्जाम्पल्स में भी यूज़ करते हो, तो हमारे यूनिसेलुलर फंगस है बेटा यीस्ट। कौन सी है? यीस्ट। इसको हम बेकरी में यूज़ करते हैं, इससे हम ब्रेड बनाते हैं, अल्कोहल भी बनाते हैं, बियर भी यीस्ट से बनती है, ठीक है। Other fungus cause diseases in plants और एनिमल्स। फंगस प्लांट्स में भी डिजीज कॉज करती है एज वेल एज एनिमल में भी डिजीज कॉज करती है। बेटा NCERT में जितनी डिजीज है उसको आपको याद होना चाहिए, आलतू फालतू डिजीज याद करने की जरूरत नहीं है कि आप रेफरेंस बुक पढ़ रहे हो, ट्रूमैन्स पढ़ रहे हो, इसके अंदर इतनी सारी डिजीज है, कोई मॉड्यूल पढ़ रहे हो कोचिंग सेंटर का, उसमें इतनी सारी डिजीज है। अपना टाइम वेस्ट बिल्कुल मत करो, इधर उधर की डिजीज याद करके सिर्फ जो NCERT में दी हुई है उन्हें याद करो। सबसे पहली जो डिजीज इन्होंने बोली है वो है वीट रस्ट कॉजिंग। पक्सीनिया एक फंगस का नाम है बेटा, जो कि वीट के अंदर रस्ट कॉज कर देती है। जो वीट की फसल है, गेहूं की फसल है, उसके अंदर रस्ट कॉज कर देती है और गेहूं की फसल को खराब कर देती है पक्सीनिया, ठीक है। पक्सीनिया आप समझ लो कि कोई पक्षी है और वो ऐसे उड़ रहा है, गेहूं की फसल पे आके बैठ गया, उसने गेहूं की फसल को खराब कर दिया। तो एक पक्षी ने गेहूं की फसल को खराब कर दिया तो पक्षी से हमारा बन गया पक्सीनिया, ठीक है। Some are the source of antibiotics. जैसा कि आपको पता है जो फर्स्ट एंटीबायोटिक बनाई गई थी वो पेनिसिलियम क्राइसोजीनम से बनाई गई थी। क्राइसोजीनम स्पीसीज का नाम है, लेकिन अगर आप जीनस भी याद करते हो तो चलेगा बेटा। तो बहुत सारी फंगस ऐसी है जिससे हम एंटीबायोटिक भी बनाते हैं। फंगस आर कॉस्मोपॉलिटन, मतलब हर जगह मिलती है, चाहे वो एयर हो, चाहे वो वाटर हो, चाहे वो सॉइल हो, चाहे एनिमल्स हो, चाहे प्लांट्स हो। आप कहोगे एनिमल्स पे कहाँ फंगस हमने देखी है बेटा? कई बार बेटा जो कीड़े मकोड़े, जैसे चींटी है, मैं आपको बात करती हूँ, आंट है, कई बार आंट के ऊपर फंगस आ जाती है और आंट तो मर चुकी है लेकिन आपको आंट मूव करती हुई दिखाई देती है। क्यों? क्योंकि जो फंगस है उसमें हाइफी माइसीलियम बन रहे होते हैं, फंगस से हाइफी माइसीलियम बन रहे होते हैं, तो आपको लगता है आंट चल रही है लेकिन वो आंट मर चुकी है। ऐसे ही ग्रास होपर, ग्रास होपर पे भी कई बार फंगस आ जाती है। तो ऐसा नहीं है कि ये जो फंगस है वो सिर्फ प्लांट्स तक होती हैं, नहीं, फंगस एनिमल्स पर भी लग जाती हैं।
ठीक है, इनको जनरली कैसा वातावरण चाहिए ग्रो करने के लिए? वार्म, ह्यूमिड, थोड़ी सी ह्यूमिडिटी हो, थोड़े से हवा में नमी हो, वाटर वेपर्स हो, तो ऐसी प्लेसेस पर ये बहुत जल्दी उगती हैं। है, तभी तो हम फ्रिज में रखते हैं ना बेटा, तभी तो हम फ्रिज में रखते हैं सामान को ताकि उस पर फंगस ना लग जाए, क्योंकि फ्रिज में जो टेम्परेचर होता है वो कोल्ड होता है, ह्यूमिड नहीं होता है। अगर हम गर्मियों में बाहर रखते हैं जहाँ थोड़ी सी नमी ह्यूमिडिटी होती है और हल्का सा वार्म होता है, तो वहाँ हमको फंगस बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। Have you ever wondered why we keep food in the refrigerator? Yes, अभी मैंने आपको बताया, ताकि फूड हमारा खराब ना हो, क्योंकि जो भी बैक्टीरिया है और जो भी फंगस है, फंगस और बैक्टीरिया दोनों को एक पर्टिकुलर टेम्परेचर की ज़रूरत होती है ग्रो करने के लिए, और फूड जो रेफ्रिजरेटर है उसका टेम्परेचर काफ़ी कम होता है, इतने कम टेम्परेचर पर बैक्टीरिया और फंगस ग्रो नहीं कर पाते हैं। With the exception of yeast which are unicellular, ये आपको याद रखना है बेटा, यूनिसेलुलर फंगस, यीस्ट एस्कोमाइसिटीज फंगस है, उसका मतलब क्लास है फंगस की, उसका मेंबर है, ये आपको याद रखना है कि यीस्ट आपका यूनिसेलुलर है। फंजाई फिलामेंटस, फिलामेंटस भी होती है, उनकी बॉडी फिलामेंट की भी बनी हुई होती है। उनकी जो बॉडी होती है वो long cylinder thread like structures की बनी हुई होती है, जिसको हम हाइफी कहते हैं, जो कि मैंने आपको ये बताया कि इस तरह से लॉन्ग सिलेंडर लाइक बॉडी होती है जिससे उनकी जो फंजाई है वो बने हुए होते हैं। तो जिन्हें हम क्या कहते हैं बेटा, इन्हें हम कहते हैं हाइफी। और जब बहुत सारी हाइफी आपस में मिल जाती है तो उसको हम कहते हैं माइसीलियम। तो इसमें मैं आपको बताती हूँ बेटा हाइफी, ये मैं आपको दो हाइफी दिखा रही हूँ बेटा, दो हाइफी। ये जो हाइफी है, ये जो हाइफी है इसके अंदर न्यूक्लियस इस टाइप से है, और एक जो हमने हाइफी बनाई बेटा उसमें न्यूक्लियस है, लेकिन न्यूक्लियस के बीच में ये सेपरेशन है, ठीक है बेटा, ये सेपरेशन है। तो जब मल्टी न्यूक्लिएट होता है, साइटोप्लाज्म में न्यूक्लियस ऐसे ही पड़ा हुआ है, ऐसे ही पड़ा हुआ है, इस तरह की कंडीशन को हम कहते हैं बेटा सीनोसिटिक कंडीशन। सीनोसिटिक कंडीशन यानी मल्टी न्यूक्लिएट हाइफी, जो उसमें बीच में कोई भी सेल वॉल नहीं है, न्यूक्लियस ऐसे ही पड़े हुए हैं। और इसको हम दूसरा, इसका नाम है बेटा एसेप्टेट। क्या नाम है बेटा? एसेप्टेट। इसके अंदर आप देख रहे हैं हर एक में दो न्यूक्लियस को एक सेप्टा जो है वो अलग कर रहा है, तो एक तरह से कंपार्टमेंट बने हुए हैं, ये कंपार्टमेंट बने हुए हैं। इस तरह की हाइफी को हम कहते हैं सेप्टेट हाइफी। क्या कहते हैं बेटा? Septate hyphae.
समझ आया बेटा? तो दो तरह की हाइफी देखने को मिलती है, एक में सेप्टा होता है और एक में सेप्टा नहीं होता है। तो जो इनकी बॉडीज होती है वो long cylinder thread like structures की बनी हुई होती है, जिसे हम हाइफी कहते हैं। और जब हाइफी, बहुत सारी हाइफी का नेटवर्क बन जाता है बेटा इस तरीके से, तो इसे हम माइसीलियम कहते हैं। तो नेटवर्क ऑफ हाइफी को क्या कहते हैं बेटा? Mycelium. Some hyphae are continuous tubes filled with multinucleate cytoplasm. जो मैंने बताया एक ट्यूब की तरह है जिसके अंदर साइटोप्लाज्म के अंदर बहुत सारी न्यूक्लियस है, तो इनके बीच में कोई भी वॉल नहीं है जो कि न्यूक्लियस को सेपरेट कर सके। इस तरह की हाइफी को हम सीनोसिटिक हाइफी कहते हैं। और बाकी जो हाइफी है उनके बीच में सेप्टा होता है, क्रॉस वॉल्स होती हैं, ठीक है। तो ये जो हाइफी रहती है उसको हम सेप्टेट हाइफी कहते हैं। अब ये जो सेप्टा या फिर जो सेल वॉल है फंगस की, वो बनी हुई होती है बेटा काइटिन की। किसकी बनी हुई होती है? काइटिन की। Cell wall of fungus chitin. Chitin का दूसरा नाम फंगल सेलुलोज भी है बेटा। काइटिन जो है इसका दूसरा नाम फंगल सेलुलोज भी है, इसको फंगल सेलुलोज भी कहते हैं। और ये पॉलीमर होता है N acetyl, N acetyl glucosamine. ये पॉलीमर होता है एन एसिटाइल ग्लूकोसामीन। तो जो फंगस की सेल वॉल है वो फंगल सेलुलोज की बनी हुई होती है, जिसे हम काइटिन कहते हैं। ये कि पॉलीसेकेराइड है, ये आपको पता है। और ये पॉलीमर होता है एन एसिटाइल ग्लूकोसामीन का। तो ये काइटिन और पॉलीसेकेराइड्स की बनी हुई होती है, ठीक है। मोस्ट फंगस, अब बेटा एक चीज और बता दूं, ये जो सेप्टा है, अब आप क्वेश्चन आता है कि भाई अगर इनके बीच में, मैं कलर चेंज करके आपको बताती हूँ, ये जो सेप्टा है बेटा, ये जो सेप्टा है इनके बीच में पोर्स होते हैं। क्या होते हैं बेटा? पोर्स होते हैं। तभी तो ये अपनी जो खाना वाना है, पानी है, मिनरल्स है, उसको एक्सचेंज करेंगे। अगर ये सेल वॉल बिल्कुल सेपरेट कर देगी तो एक सेल से दूसरे सेल में खाना पीना कैसे जाएगा? तो ये जो सेप्टा है इनके बीच में पोर्स होते हैं। और कई पोर ऐसे होते हैं बेटा, एक तो होते हैं सिंपल पोर कि इस तरीके से बस पोर्स बने हुए हैं सेल्स के बीच में, ये पोर्स है। और कई बार जो पोर्स की ओपनिंग होती है उस पर इस तरीके से बल्ज आ जाता है, इस तरीके से ये पोर है, ये बल्ज आपको जो दिख रहा है बीच में, ये जो बल्ज है, इस तरह के पोर्स भी मिलते हैं। इस तरह के पोर्स को हम डॉली पोर कहते हैं। सिंपल पोर होते हैं, सिंपल पोर, सिंपल, ये, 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 ये सिंपल पोर है बेटा, ये पोर है। और कई बार पोर आउटग्रोथ इस टाइप से बल्जिंग वाली बना लेते हैं, जिसे हम डोली पोर कहते हैं। अंडरस्टैंड बेटा?
Most fungi are heterotrophic in nature, अपना खाना खुद नहीं बनाती हैं, इनके पास कोई फोटोसिंथेटिक पिगमेंट नहीं होता है। और बेटा ये खाना चबा भी नहीं सकती है, निगल भी नहीं सकती है, इनके पास कोई टीथ ऑर्गन, कोई खाना चबाने के लिए कुछ भी नहीं होता है, तो ये सिर्फ एब्जॉर्ब कर सकती हैं अपनी बॉडी से। तो ये क्या करती है, सिंपल सॉल्यूबल ऑर्गेनिक मैटर को जो डेड है, मान लो ये दो तरह का काम करती है, लिविंग प्लांट पे और एनिमल्स पे भी रहती हैं और डेड पे भी रहती हैं। अगर उन्होंने डेड प्लांट और एनिमल से, अ, ऑर्गेनिक मैटर को सॉल्यूबल फॉर्म में लिया है तो इस तरह के न्यूट्रिशन को हम कहते हैं सेप्रोफाइट्स, ठीक है। और अगर जैसे अभी हमने वाइट मस्टर्ड के अंदर वाइट पैचेस पढ़े, वो पैरासिटिक है, जिंदा प्लांट और एनिमल्स पे अगर वो लीव करती हैं तो वो कहते हैं पैरासिटिक। वो क्या कहते हैं बेटा, पैरासिटिक। तो फंजाई हेटेरोट्रॉफिक होती हैं and absorb soluble organic matter from dead substances, hence are called saprophytes. गली सड़ी चीजों पे से सॉल्यूबल फॉर्म में खाने को खाना एब्जॉर्ब करना, खाना नहीं एब्जॉर्ब करना, उसे हम कहते हैं saprophytes. Those that depend on living plants and animals, उन्हें हम कहते हैं पैरासाइट्स। अंडरस्टैंड, डिफरेंस समझ में आ गया बच्चों? They can also live as symbionts, मतलब सिम्बायोन्ट्स क्या होते हैं, यानी दोनों को, दो लोग एक साथ रहते हैं, दोनों को एक दूसरे से फायदा होता है। ये मैं पहले भी कई बार आपको बता चुकी हूँ। तो ये सिम्बायोन्ट के रूप में भी रहती हैं। इसका एग्जाम्पल है लाइकेन्स एंड द माइकोराइजिया, ठीक है। लाइकेन्स क्या होती हैं बेटा, जब फंजाई किसी एल्गी के साथ रहना स्टार्ट कर देती हैं, जब फंगस किसी एल्गी के साथ रहना स्टार्ट कर देती हैं तो उसको हम लाइकेन्स कहते हैं। अब कैसे भाई, फंगस क्या करती है बेटा, फंगस न्यूट्रिएंट एब्जॉर्ब करती है, मिनरल एब्जॉर्ब करती है, प्रोटेक्शन देती है, पूरी कवरिंग देती है, वो सब फंगस करती है। एल्गी क्या करती है, ग्रीन कलर की होती है, फोटोसिंथेटिक पिगमेंट होता है, तो एल्गी खाना बना के देती है। तो एक तरह से दोनों को फायदा हो गया ना बेटा। और अगर फंगस किसी हायर प्लांट की, हायर प्लांट्स की रूट्स में रहती है तो उसको हम माइकोराइजा कहते हैं, ठीक है। Reproduction in fungus can takes place by vegetative means. Vegetative means से भी रिप्रोडक्शन होता है। वेजिटेटिव मीन्स में क्या, फ्रेगमेंटेशन, फिजन एंड बडिंग, ये तीनों हम अपने फर्स्ट चैप्टर में एक्सप्लेन कर चुके हैं कि फ्रेगमेंटेशन क्या होता है, फिजन क्या होता है और बडिंग क्या होती है। बहुत अच्छे से हम अपने फर्स्ट चैप्टर के अंदर एक्सप्लेन कर चुके हैं। जिन बच्चों ने वो चैप्टर नहीं देखा है तो वो जाके उस चैप्टर को देख के आए। बेटा ये डाइवर्सिटी वाले का नीट में बहुत ज़्यादा वेटेज है, 14% वेटेज है, 14% क्वेश्चंस आपके इन्हीं चैप्टर्स में से आने वाले हैं, तो आप इन चैप्टर को नज़रअंदाज मत करो बेटा। सारे चैप्टर्स रेगुलरिटी से अटेंड करो, कोई भी पॉइंट मिस नहीं होना चाहिए, क्योंकि वी नेवर नो किस पॉइंट में से क्वेश्चन आ जाए।
ठीक है। और इसी तरह से जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है बेटा, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है स्पोर्स से। किससे होता है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन बेटा? स्पोर्स से, ठीक है। और स्पोर्स भी इसमें दो तरह के होते हैं, चलने फिरने वाले और बिना चलने फिरने वाले, ठीक है। तो जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है वो स्पोर्स से होते हैं, जिन्हें हम कोनिडिया भी कहते हैं, स्पोरेंजियोस्पोर्स भी कहते हैं और जूस्पोर्स भी कहते हैं, ठीक है। और जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है बेटा, वो बेटा याद रखना, क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछा जाता है कि एस्कोस्पोर्स क्या है, सेक्सुअल है या एसेक्सुअल मींस ऑफ रिप्रोडक्शन है, तो ये सेक्सुअल है। ऊस्पोर्स, ऊ यानी एग यानी फीमेल से रिलेटेड है तो सेक्सुअल ही होगा, ठीक है। बेसिडियोस्पोर्स, तो ये तीन O A B, O A B, O A B, ये तीनों sexual mode of reproduction show करते हैं। ओ से ऊस्पोर, ए से एस्कोस्पोर, बी से बेसिडियोस्पोर्स, ठीक है। और बाकी जो स्पोर्स हैं, कोनिडिया, स्पोरेंजियोस्पोर्स, जूस्पोर्स, ये सब एसेक्सुअल मोड ऑफ स्पोर्स हैं। The various spores are produced in distinctive structures called fruiting bodies. अब बेटा मैं आपको बताती हूँ, जैसे ब्रेड है, हमने ब्रेड ली, ब्रेड के ऊपर इस तरह से फ्रूटिंग बॉडीज आ गई, ठीक है। ये जो फ्रूटिंग बॉडीज है, ये मैंने बनाया स्पोरेंजियोस्पोर्स और ये मैंने बनाया स्पोरेंजिया, ये फ्रूटिंग बॉडीज होती है। अब इस फ्रूटिंग बॉडीज के अंदर जो अंदर स्पोर्स है वो कोनिडिया में भी डेवलप हो सकते हैं और जूस्पोर्स में भी डेवलप हो सकते हैं। तो इन फ्रूटिंग बॉडीज के अंदर स्पोर्स रहते हैं और ये स्पोर्स नया हाइफी या नई माइसीलियम बनाते हैं। इनका ग्रोथ बहुत ही ज़्यादा तेजी से होता है, ठीक है। अब जो सेक्सुअल साइकिल है इसके अंदर बेटा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेज पाई जाती है जिसे हम कहते हैं डाई कैरियन स्टेज। डाई कैरियन स्टेज अब वो कैसे बनती है वो मैं आपको बताती हूँ। द सेक्सुअल साइकिल तीन स्टेप्स हैं main. Fusion of protoplasm between two motile and non motile gametes. बेटा मैं आपको बता दूं जो नॉन मोटाइल गैमीट्स होती है उनको ए प्लानोस्पोर्स कहते हैं। ये भी मैं आपको अपने फर्स्ट चैप्टर में बता चुकी हूँ। तो जो नॉन मोटाइल गैमीट्स होते हैं उन्हें ए प्लानोस्पोर्स कहते हैं। सबसे पहले क्या होता है बेटा, दो हाइफी है, दो ये जो दो हाइफी हैं इनके जो प्रोटोप्लाज्म है वो आपस में फ्यूज करते हैं, जिसे हम कहते हैं प्लाज्मोगैमी। गैमी मतलब फ्यूजन, प्लाज्मा का फ्यूजन, प्रोटोप्लाज्म का फ्यूजन। चाहे दो मोटाइल गैमीट हो जिनके पास फ्लैजिला हो, जैसे जूस स्पोर है उनके पास फ्लैजिला है, और चाहे दो नॉन मोटाइल गैमीट हो, आपस में प्लाज्मा फ्यूज करते हैं पहले, अंडरस्टैंड।
अब क्या होता है बेटा, प्लाज्मा जब फ्यूज करता है लेकिन न्यूक्लियस ने फ्यूज नहीं किया, ठीक है, स्पोर्स के प्लाज्मा ने फ्यूज किया, तो जो और उस दो न्यूक्लियस हैं वो इस तरीके से हैं। न्यूक्लियस का फ्यूजन प्लाज्मा के फ्यूजन के बाद होगा। प्लाज्मा ने फ्यूज किया, दो न्यूक्लियस एक जगह आ गए, लेकिन दो न्यूक्लियस आपस में फ्यूज नहीं कर रहे। किसी किसी फंजाई में ये दो न्यूक्लियस काफी देर बाद फ्यूज करते हैं, ठीक है। प्लाज्मोगैमी होने के बाद कैरियोगैमी, यानी दो न्यूक्लियस का फ्यूजन जिसे हम कैरियोगैमी कहते हैं, उसको फ्यूज होने में काफी टाइम लगता है। तो उस केस में हमारे पास दो न्यूक्लियस होते हैं जिसे हम बेटा एन प्लस एन कहते हैं, जिसे हम एन प्लस एन कहते हैं। तो इस स्टेज को हमने कहा डाई, डाई मतलब दो, कैरियन मतलब न्यूक्लियस। ये सिर्फ और सिर्फ फंजाई में आपको देखने को मिलेगा, अंडरस्टैंड। तो सबसे पहले तो प्लाज्मा फ्यूज करता है, उसके बाद दो न्यूक्लियस आपस में फ्यूज करते हैं, और जब कैरियोगैमी से जाइगोट बन जाता है तो उस जाइगोट में मियोसिस होता है और मियोसिस से हैप्लॉइड स्पोर्स बनते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है सेक्सुअल साइकिल, इसको आपको अच्छे तरीके से याद करना है और अच्छे तरीके से दिमाग में समझ लेना है कि डाइकैरियन आखिर क्यों बनते हैं। When a fungus reproduce sexually, two haploid hyphae of compatible mating types, compatible मतलब दो मोटाइल या दो नॉन मोटाइल ही होते हैं, एक मोटाइल एक नॉन मोटाइल आके फ्यूज नहीं करता, तो कंपैटिबिलिटी होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि कोई दो डिफरेंट स्पीसीज आके फ्यूज कर रहे हैं, ऐसा नहीं होगा बेटा, ठीक है। तो ये एक दूसरे के पास आते हैं और फ्यूज करते हैं, ठीक है। In some fungi the fusion of two haploid cells immediately result in diploid cells. कई बार प्लाज्मोगैमी से कैरियोगैमी बहुत ही फास्ट होता है और सीधा डिप्लॉइड सेल्स बन जाती है। लेकिन इसमें नाम दिए हुए हैं बेटा एस्कोमाइसिटीज और बेसिडियोमाइसिटीज। एस्कोमाइसिटीज जिसका मेंबर यीस्ट भी है, बेसिडियोमाइसिटीज जिसमें मशरूम पाए जाते हैं, ये दो क्लासेस हैं। इनके अंदर प्लाज्मोगैमी के डायरेक्ट बाद कैरियोगैमी नहीं होता और जिसकी वजह से यहाँ पर dikaryotic stage N plus N मिलता है टू न्यूक्लियोई पर सेल्स, ठीक है। तो एग्जाम्पल याद रख लेना, डाइकैरियन किसमें देखने को मिलता है। तो इस कंडीशन को हम डाइकैरियन कहते हैं और इस फेज को डाइकैरियोफेज कहते हैं फंगस में, ठीक है। काफी देर के बाद जब वो टाइम पूरा हो जाता है तो ये जो पेरेंटल न्यूक्लियाई हैं ये आपस में फ्यूज हो जाती हैं और सेल्स डिप्लॉयड बना देती हैं, ठीक है। फंजाई फ्रॉम फ्रूटिंग, ये देखो बेटा इसके अंदर देखो एग्जाम्पल देखो, इसके अंदर ये जो आपको ये दिख रहे हैं, ये मोटे मोटे स्पोर्स दिख रहे हैं, ये मैं हाईलाइट कर रही हूँ बेटा, ये सब फ्रूटिंग बॉडीज है। क्या है बेटा ये सब फ्रूटिंग बॉडीज है। और फ्रूटिंग बॉडीज में क्या भरे हुए हैं, स्पोर्स भरे हुए हैं।
तो जो फंजाई है फ्रूटिंग बॉडीज की, जहां पर रिडक्शन डिवीजन हो रहा है, उससे हैप्लॉइड स्पोर्स बनते हैं। क्या बनता है बेटा उससे? हैप्लॉइड स्पोर्स बनते हैं। ठीक है, I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा ये कि कैसे हैप्लॉइड स्पोर्स बनते हैं। ठीक है, तो अब हम पढ़ते हैं बेटा आगे। The morphology of the mycelium, mode of spore formation and fruiting bodies form the basis of the division of kingdom into various classes. Important, जहां मैं इंपॉर्टेंट बोलूं याद रखना चाहिए। क्या क्या चीज हमने कंसीडर करी है क्लासिफाई करने के लिए। माइसीलियम कैसा दिखता है, स्पोर कैसे बनते हैं उसके अंदर, कैसी फ्रूटिंग बॉडीज होती हैं, इन तीन चीजों को हमने कंसीडर किया है उसको क्लासेस में बांटने से पहले। ये देखो आपको मशरूम दिखाया गया है बेटा, ये म्यूकर दिखाया गया है आपको। ठीक है, तो सबसे पहली जो क्लास है वो फाइकोमाइसिटीज है। आपके हायर बुक्स के अंदर फाइकोमाइसिटीज को भी दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। ठीक है, जैसे लेकिन उसको हमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमारे सिलेबस में इतनी ही है। हम्म, तो अभी हम फाइकोमाइसिटीज के बारे में पढ़ेंगे। पहली क्लास है, ध्यान से पढ़ना बेटा इसको। Members of phycomycetes are found in aquatic habitats and on decaying wood in moist and damp places और as obligate parasites on plant. जो फाइकोमाइसिटीज के मेंबर हैं ये पानी में रहते हैं जनरली, वुड के ऊपर। कई बार जो लकड़ी है अगर वो मोइस्ट प्लेस में रहती है, जहां थोड़ा गीलापन है, ऐसे डैम्प प्लेसेस में रहती है, तो वहां पर भी इसके ऑर्गेनिज्म ग्रो कर जाते हैं। पैरासिटिक फॉर्म में रहते हैं प्लांट पर। कैसे फॉर्म में रहते हैं? ऑब्लिगेट का क्या मतलब होता है? स्ट्रिक्ट। ऑब्लिगेट का क्या मतलब है? स्ट्रिक्ट। ठीक है, पैरासाइट के रूप में रहते हैं। जो इसका माइसीलियम है वो एसेप्टेट है, यानी कोई वॉल न्यूक्लियस के बीच में नहीं होती, उस कंडीशन को हम कहते हैं सिनोसिटिक। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, अब बेटा ये इंपॉर्टेंट है, फाइकोमाइसिटीज में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होता है? जू स्पोर से। जू स्पोर्स हमारे मोटाइल स्पोर्स है, ठीक है, चल फिर चलने वाले स्पोर्स है। और दूसरे इनके नॉन मोटाइल स्पोर्स भी होते हैं, एप्लानोस्पोर्स। कौन से होते हैं बेटा? एप्लानोस्पोर्स। तो zoospores as well as aplanospores, ठीक है, ये याद रखना है आपको। ये जो स्पोर्स हैं ये स्पोरेंजिया के अंदर बनते हैं बेटा। ये जो हमने फ्रूटिंग बॉडी देखी है, ये भी इसके अंदर, ये जो फ्रूटिंग बॉडी है तो जनरली फ्रूटिंग बॉडी के अंदर बनते हैं स्पोर्स, बाहर नहीं बनते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है। ये जो जू स्पोर है और ये जो ए प्लानोस्पोर है, ये एंडोजीनियसली प्रोड्यूस्ड होते हैं, यानी स्पोरेंजिया के अंदर बनते हैं, उसके ऊपर के सरफेस पर नहीं बनते हैं। ऊपर के सरफेस पे कौन से स्पोर बनते हैं वो भी हम आगे पढ़ेंगे।
ठीक है, अब क्या होता है बेटा, a zygospore is formed by the fusion of two gametes. दो गैमीट्स, जब इसमें जाइगोट नहीं बन रहा है बेटा, इसमें जाइगोस्पोर बन रहा है। जब दो गैमीट आपस में फ्यूज कर रहे हैं तो इसमें जाइगोस्पोर बन रहा है। ये जो गैमीट्स हैं ये बिल्कुल आइसोगैमस है, यानी एक दूसरे के सिमिलर दिखते हैं। आइसोगैमस में हम नहीं पता हमें कौन सा मेल है कौन सा फीमेल है, दोनों एक्टिव रहते हैं, दोनों की जो एक्टिव है वो भी सिमिलर रहता है, तो इसके अंदर हम कुछ भी डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते हैं। ये भी हमने पहले वाले चैप्टर में पढ़ा है। ठीक है, इसके अलावा एनाइसोगैमस भी रह सकते हैं और ऊगैमस भी रह सकते हैं। एनाइसोगैमस एक बड़ा एक छोटा, दोनों अलग अलग हैं। ऊगैमस में ऊ मतलब होता है जहां पर भी डबल ऊ वर्ड आ जाता है वो वर्ड रिलेट करता है फीमेल से, तो यानी फीमेल बड़ी और मेल छोटा, उसको हम ऊगैमस कहते हैं बेटा। तो इसमें तीनों तरह के गैमीट मिलते हैं, isogamous, anisogamous, oogamous. Understand? Asexual reproduction, motile, zoospores. जो हमारा जू है वो मोटा भाई है, मोटा भाई क्या है? जू है, तो जू मोटा भाई जू में गया, मोटा भाई जू में गया, यानी जू स्पोर्स मोटाइल है। ठीक है, ए प्लानोस्पोर्स या नॉन मोटाइल स्पोर्स हैं। तो some common examples are Mucor, जो कि हमें यहाँ दिखाया गया है। ये फर्स्ट वाला जो फिगर है बेटा, मैं आपको दिखाती हूँ म्यूकर, और आपको यहाँ पर दिखाया गया है म्यूकर, एस्परजिलस एंड अगैरिकस। ये जो फिगर है बेटा, ए वाला जो फिगर है ये है म्यूकर, ये क्या है बेटा? ये है एस्परजिलस। कौन सा फंगस है सेकंड वाला? एस। बेटा ये आपको याद रखने जरूरी है, इनकी फोटो दिखा के भी पूछ सकते हैं, NCERT का तो कुछ नहीं छोड़ना है हमें। और तीसरा वाला फंगस कौन सा है बेटा? अगैरिकस। कौन सा है तीसरा वाला फंगस हमारा? अगैरिकस। तो इसके अंदर हमने एग्जाम्पल्स देखे हैं, राइजोपस, म्यूकर एंड अगैरिकस। ठीक है, तो म्यूकर इसका मेंबर है फाइकोमाइसिटीज का, राइजोपस इसको ब्रेड माउल्ड भी कहते हैं जो कि हमने पहले बताया है, और एल्ब्यूगो ये पैरासिटिक फंगस है जो मस्टर्ड पर व्हाइट कलर के पैचेस हो जाते हैं, वो एल्ब्यूगो फंगस के कारण ही होते हैं, और ये एक पैरासाइट की तरह इसके मस्टर्ड के लीव्स पर रहते हैं। राइजोपस ब्रेड के ऊपर उगते हैं, म्यूकर हमारी बॉडी के अंदर भी चले जाते हैं। ठीक है, तो ये आपको याद रखने हैं इसके तीन एग्जाम्पल। एस्कोमाइसिटीज होती है, एस्का, एस्कस मतलब थैला, बैग, बोरा, जैसे बोरे का मुंह खुलता है ना, इस टाइप से इनका मुंह खुलता है, इस टाइप से होता है इनका स्ट्रक्चर। ये जैसे ये बोरे का मुंह खुला हुआ है ये, ये बोरा, ये बोरा है, इसका हमने इधर से और इधर से पकड़ के मुंह खोल दिया, तो इस तरह का सैक लाइक फंजाई होती है जिसे हम सैक कहते हैं, थैला, ठीक है। तो एस्कोमाइसिटीज को हम सैक फंजाई भी कहते हैं। Ascomycetes are mostly multicellular. इसका फेमस एग्जाम्पल पेनिसिलियम, जो कि मल्टी सेलुलर एस्कोमाइसिटीज का एग्जाम्पल पूछा जाएगा पेनिसिलियम। यूनिसेलुलर एस्कोमाइसिटीज का एग्जाम्पल पूछा जाएगा ईस्ट, इसका नाम है सैक्रोमाइसिस सेरिवेसी। आप सिर्फ जीनस याद कर लें। अब ये जो एस्कोमाइसिटीज है ये सेप्रोफिटिक है, गली सड़ी चीज, मरी हुई डेड के चीजों पर से एब्जॉर्ब करती है अपना न्यूट्रिएंट। डीकम्पोजर है बेटा, ये बेसिडियोमाइसिटीज भी होती है जो एस्कोमाइसिटीज, ये इतनी खतरनाक होती है बेसिडियोमाइसिटीज तो वुड तक को खा जाती है। वुड के अंदर सेलुलोज को तो बहुत सारे कीड़े मकोड़े खा जाते हैं, बैक्टीरिया खा जाते हैं, लेकिन वुड के अंदर जो लिग्निन होता है ना उसको खाने वाले कोई है ही नहीं फंजाई के अलावा। वो लिग्निन डाइजेस्टिव एंजाइम प्रोड्यूस करती है और वुड के लिग्निन तक को खा जाती है। तो ये इतने खतरनाक वाले डिकम्पोजर होते हैं बेटा। तो ये सेप्रोफिटिक है, डिकम्पोजर है, पैरासाइट के रूप में भी रहते हैं और सबसे इंपॉर्टेंट है कोप्रोफिलस। कोप्रोफिलस मतलब जो फीकल मैटर पर ग्रो करते हैं, फीकल मैटर जो गाय का गोबर है उस पे ये ग्रो करते हैं, तो ये कोप्रोफिलस है। तो coprophilous is the exclusive characteristics of the ascomycetes. तो ये आपको याद रखना है। ऊपर वाले में माइसीलियम कैसा था? एसेप्टेट। इसके अंदर कैसा है? सेप्टेट। इसमें सेल वॉल होती है। तो जो माइसीलियम है वो ब्रांच्ड है और सेप्टेट है। एक एक लाइन याद रखनी है बेटा आपको, एक एक लाइन। एसेक्सुअल स्पोर्स ऊपर वाले में कौन से, टेबल बना लेना, ठीक है। ऊपर वाले में कौन से थे? जू स्पोर्स और ए प्लानोस्पोर्स, और यहाँ पर है कोनिडिया। क्या है यहाँ पे? अब ये जो कोनिडिया है ये फ्रूटिंग बॉडी के ऊपर प्रोड्यूस होते हैं, ऊपर सरफेस पे, इसलिए इनको एक्सोजीनसली प्रोड्यूस्ड स्पोर्स भी कहा जाता है, ठीक है। और इनकी जो फ्रूटिंग बॉडी है उसको हम कोनिडियोफोर्स कहते हैं, उनको हम कोनिडियोफोर्स कहते हैं बेटा, ठीक है। तो ये जो है स्पोर्स कोनिडिया एसेक्सुअल स्पोर्स है, एक्सोजीनसली स्पेशल माइसीलियम पे ग्रो करते हैं जिसको कोनिडियोफोर कहते हैं। कोनिडिया जर्मिनेशन के दौरान माइसीलियम बनाता है। इसमें जो सेक्सुअल स्पोर्स मिलते हैं उनका नाम है एस्कोस्पोर्स, एस्कोस्पोर्स। और ये एंडोजीनियसली प्रोड्यूस होते हैं, यानी एस्कस, एस्कस थैले के अंदर प्रोड्यूस होते हैं ये। तो सेक्सुअल थैले के अंदर, एसेक्सुअल थैले के बाहर, अंडरस्टैंड। तो जो थैले के अंदर प्रोड्यूस होता है उसको हमने बोला एंडोजीनियसली, और जो थैले के सरफेस पे प्रोड्यूस होता है उसको हमने बोला एक्सोजीनसली।
These asci are arranged in different types of fruiting bodies, जिसे हम एस्कोकार्प कहते हैं। ये जो सेक्सुअली फ्रूटिंग बॉडी है उसको एस्कोकार्प कहते हैं बेटा। एग्जाम्पल एस्परजिलस मैंने ऊपर दिखाया आपको। क्लेविसेप्स, न्यूरोस्पोरा, बेटा न्यूरोस्पोरा जो है ना उस पर बहुत ज़्यादा रिसर्च, बहुत ज़्यादा जेनेटिक वर्क का है, तो इसको हम है ना ड्रोसोफिला ऑफ प्लांट किंगडम भी कहते हैं। इसको हम ड्रोसोफिला ऑफ प्लांट किंगडम, ये पिंक कलर का होता है बेटा, कौन से कलर का होता है? पिंक कलर का, तो इसलिए इसको हम Drosophila of the plant kingdom भी कहते हैं। तो न्यूरोस्पोरा का याद रखना बेटा, पिंक कलर का होता है, और इसके एग्जाम्पल याद रखना Aspergillus, Claviceps, Neurospora. Neurospora is used extensively in biochemical और जेनेटिक वर्क, जो मैंने आपको बताया। इसके अलावा मोरल्स और ट्रफल्स, ये बेटा बहुत ही महँगे होते हैं, इनको भी खाया जाता है, और जनरली ये बहुत ही महँगी डिशेस के अंदर वेस्टर्न कंट्रीज़ में लोग इन्हें बहुत ज़्यादा खाते हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशियस होते हैं। अंडरस्टैंड? तो एस्कोमाइसिटीज सबको समझ में आ गया। तो अब हम स्टार्ट करने वाले हैं बेटा बेसिडियोमाइसिटीज। आपका क्या है बेटा, इसके अंदर बेसिक्स सबके क्लियर होने चाहिए, बेसिक्स क्लियर होने बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। अब हम करते हैं बेसिडियोमाइसिटीज, जिसमें हमारा आता है जो हम खाते हैं और जो हमें अच्छा भी लगता है कि मम्मी मशरूम मटर बना दो, ग्रेवी वाला बना दो, हमें तो बहुत अच्छा लगता है। और कई बच्चों को अच्छा नहीं भी लगता, कई लोगों को लगता है कि गली सड़ी जगह पैदा होता है, इसको हम क्यों खाएँ, तो काफ़ी लोग इस वजह से इसको अवॉइड भी करते हैं। तो बेसिडियोमाइसिटीज में हमारा आता है बेटा mushroom. Commonly known form of basidiomycetes mushroom, या फिर इन्हें ब्रैकेट फंजाई, और ब्रैकेट फंजाई का दूसरा नाम है पफ बॉल्स। ठीक है, सॉइल में ग्रो करते हैं। लॉग्स समझ गए ना, जो लकड़ी के गट्ठे होते हैं उनके ऊपर ग्रो करते हैं। ट्री स्टम्प्स एंड पेड़ों पे ग्रो करते हैं, पेड़ों की वुड जो होती है, बार्क जो होती है, ठीक है, तना जो होता है उस पर ग्रो करते हैं। और लिविंग प्लांट बॉडी पे भी पैरासाइट के रूप में रहते हैं। जो रस्ट और स्मट डिजीज है, यानी ये लिविंग प्लांट बॉडी पत्तियों पे होती है और ये पैरासाइट के रूप में रहते हैं। तो क्वेश्चन आता है रस्ट और स्मट किससे होती है? बेसिडियोमाइसिटीज। किससे होती है? बेसिडियोमाइसिटीज से। इनका भी माइसीलियम ब्रांच रहता है और सेप्टेट रहता है पीछे वाले की तरह। एसेक्सुअल स्पोर्स इसमें नहीं होते हैं, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट बेसिडियोमाइसिटीज में। लेकिन वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होता है किस, कौन से मोड से? फ्रेगमेंटेशन से। ठीक है, सेक्स ऑर्गन्स इसमें नहीं होते हैं, जैसे ऊपर वाली में जाइगोस्पोर्स हमने पढ़ा था, उससे ऊपर वाली में इसमें सेक्स ऑर्गन्स एब्सेंट होते हैं।
But plasmogamy is brought about by the, जैसे हमने ऊपर पढ़ा प्लाज्मोगैमी होती है, दो वेजिटेटिव या सोमैटिक सेल्स जो होती हैं डिफरेंट स्ट्रेन की या जीनोटाइप की, वो एक दूसरे के पास आती हैं। डिफरेंट स्ट्रेन और जीनोटाइप की दो वेजिटेटिव या सोमैटिक सेल्स में पहले प्लाज्मा यानी प्रोटोप्लाज्म, अ, फ्यूज होता है, उसके बाद हमने ऊपर पढ़ा था डाइकैरियोटिक स्ट्रक्चर इसमें बन जाता है, बाद में वो फी-, फ्यूज होके बेसिडियम बना देते हैं, इस तरह से बेसिडिया बना देते हैं। ये बेसिडिया जो होते हैं बेटा, ये इसके बाद सबसे पहले क्या हुआ, दो वेजिटेटिव और सोमैटिक सेल एक दूसरे के पास आए, प्रोटोप्लाज्म का फ्यूजन हुआ, डाइकैरियन स्टेज बनी और उसके बाद बेसिडियम बन गए। लेकिन इन बेसिडियम में दो दो न्यूक्लियस रहते हैं, डाइकैरियन रहती है। तो क्वेश्चन ये भी बना, बेसिडियम कैसा रहता है, डाइकैरियन, ठीक है। उसके बाद कैरियोगेमी होता है, जाइगॉट बनता है, उसके बाद मियोसिस होता है, सब बेसिडियम में हो रहा है, सब बेसिडियम में हो रहा है, कैरियोगेमी भी और मियोसिस भी। तो जिससे चार बेसिडियोस्पोर्स बना दिए उसने, चार बेसिडियोस्पोर्स बना दिए। ये जो बेसिडियोस्पोर्स हैं ये एक्सोजीनियसली प्रोड्यूस होते हैं बेसिडियम के ऊपर, ये बेसिडियम है, इसके ऊपर एक्सोजीनियसली प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है। और बेसिडिया किस पे होते हैं, वही फ्रूटिंग बॉडीज पर। बेसिडिया किस पे होते हैं, इसकी फ्रूटिंग बॉडीज को कहा जाता है बेसिडियोकार्प। क्या कहते हैं बेटा, बेसिडियोकार्प। तो ये याद रखना है। कोनिडियोफोर्स में कोनिडिया, बेसिडियोकार्प में बेसिडिया। बेसिडिया कैसे, ये बेसिडियोस्पोर्स क्या है, सेक्सुअल स्पोर्स हैं, एक्सोजीनियसली प्रोड्यूस होते हैं, एंडोजीनियसली एक्सोजीनियसली प्रोड्यूस होते हैं, ऊपर प्रोड्यूस होते हैं, अंदर प्रोड्यूस होते हैं, बॉडी के ऊपर प्रोड्यूस होते हैं। ये बस आपको कॉमन याद रखने हैं। अब हम पढ़ते हैं इसका मशरूम का आपको नाम याद करना है, अगैरिकस। स्मट डिजीज कौन सी फंगस से होती है, अस्टिलेगो। अस्टिलेगो किसका मेंबर है, बेसिडियोमाइसिटीज का। रस्ट डिजीज किससे होती है, पक्षीनिया। पक्षीनिया किसका मेंबर है, बेसिडियोमाइसिटीज का। तो ये आपको याद रखना है बेटा, ठीक है। बहुत ज्यादा एग्जाम्पल नहीं है, अगर डेली के एग्जाम्पल आप डेली डेली कर लोगे बेटा, ठीक है, अगर डेली के एग्जाम्पल आप डेली डेली कर लोगे तो उसके बाद आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, आपको ये नहीं लगेगा कि हमें तो एग्जाम्पल याद नहीं है। नेक्स्ट है ड्यूट्रोमाइसिटीज, ठीक है। इनका दूसरा नाम है बेटा इम्परफेक्ट फंजाई। इम्परफेक्ट, ये परफेक्ट नहीं होती हैं, क्यों? क्योंकि इनके अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होता है। ऊपर वाले में एसेक्सुअल नहीं होता, नीचे वाले में सेक्सुअल नहीं होता, ठीक है। तो इनको हम इम्परफेक्ट फंजाई कहते हैं बिकॉज ओनली द एसेक्सुअल और वेजिटेटिव फेज ही इस फंगस का पता है। सेक्सुअल फॉर्म इन फंगस की डिस्कवर्ड की गई, लेकिन उनको यहाँ से हटा के उन क्लासेस में डाल दिया गया जो इससे राइटली बिलोंग करती हैं। तो जितने भी मेंबर हैं जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन शो करते हैं, जिनमें सेक्सुअल नहीं होता, उसको उठा के इसमें डाल दिया गया। और इसमें अगर हमें कुछ मिला तो हमें लगा this is not the right place for those organism, तो हमने उनको शिफ्ट कर दिया दूसरे वाले किंगडम में और दूसरे वाले अपने ग्रुप्स में। It is also possible that the asexual and vegetative stage have been given one name. ठीक है, एक ही नाम दिया इसके अंदर, ड्यूट्रोमाइसिटीज। सेक्सुअल स्टेज को दूसरे क्लास में रख दिया गया। ठीक है, later when the linkages were established the fungi were correctly identified and moved out to the deuteromycetes. कई बार क्या हुआ, सेक्सुअल और एसेक्सुअल वाले को इसके एक ग्रुप में रख दिया गया, सेक्सुअल को दूसरे ग्रुप में रख दिया गया। फिर हमने, अ, बहुत सारी स्टडी की जिसमें हम लिंकेजेस मतलब क्रोमोसोम्स की स्टडी करी, तो हमने देखा कि जो सेक्सुअल वाले क्रोमोसोम्स है वो इससे कहीं पर भी मैच नहीं कर रहे हैं, तो हमने कहा कि ये ऑर्गेनिज्म यहाँ बिलोंग नहीं करता, तो हमने ड्यूट्रोमाइसिटीज से निकाल के दूसरे वाले ग्रुप के अंदर उसको रख दिया। Once perfect sexual stage of the members of Deuteromycetes were discovered, they were often moved to the Ascomycetes or the Basidiomycetes. समझ आया? उनको हम उठाते हैं और एस्कोमाइसिटीज और बेसिडियोमाइसिटीज में डाल देते हैं। तो बेसिडियोमाइसिटीज में कहने का मतलब ये है बेटा, सिर्फ और सिर्फ वो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट है जो सिर्फ एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन होता है जिनका। The Deuteromycetes reproduce only by asexual spores, जिसे कहते हैं conidia. Important, very very important. सिर्फ कोनिडिया से ही वो रिप्रोड्यूस करती हैं। माइसीलियम सिर्फ एक में एसेप्टेट और सिनोसिटिक था फाइकोमाइसिटीज में, बाकी सब में सेप्टेट और ब्रांच्ड आपका आया है। इसके, इसमें न्यूट्रिशन कैसा होता है? सैप्रोफाइट्स और पैरासाइट्स, जनरली सब में यही हो रहा है। Large number of them are decomposer of litter and help in mineral cycling. ठीक है, यानी जो लिटर है, जो कूड़ा करकट है, उसको सिंपल इनऑर्गेनिक में carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, phosphorus के अंदर ब्रेक कर देना और मिनरल साइकिलिंग में हेल्प करना। Some examples are Alternaria solani, Colletotrichum falcatum. ये बेटा गन्ने के अंदर ना red rot of sugar cane कर देता है। गन्ना अगर खाओगे तो लाल लाल दिखाई देता है अंदर से, ट्राइकोडर्मा। तो ये भी बहुत सारी डिजीज है, जैसे अल्टरनेरिया है, अर्ली ब्लाइट ऑफ पोटैटो करता है ये।
लेकिन आपको नहीं याद रखने की ज़रूरत, आपको एक्सेस में कुछ भी ऐसा याद रखने की ज़रूरत नहीं है जो exam में ना पूछा जाता हो, ठीक है। अगर कुछ एक्स्ट्रा लगेगा मुझे पूछा जाता है तो मैं आपको आगे से लिखवा दूंगी वो चीज़। तो इसलिए तो आज हमारा यहाँ पर फंगस खत्म होता है। I hope कि आपको बहुत अच्छे से ये फंगस समझ में आया होगा। और इसको बेटा बार-बार रीड करना है, NCERT के पीछे के क्वेश्चंस करने हैं इससे रिलेटेड। अगर आप एबल नहीं हो वो क्वेश्चंस करने में, यानी दोबारा चैप्टर पे आओ, दोबारा उसको रीड करो, कहीं ना कहीं आप लैक कर रहे हो। कुछ भी क्वेरीज है कमेंट सेक्शन में डालो, मेरी mail ID Dr Shalu classes at the rate Gmail dot com पे आप उसको मैसेज करो, मैं आपको इमीडिएटली उसका रिप्लाई करूंगी, ठीक है। अपने डाउट्स मुझे भेजो, मैं आपके डाउट्स को क्लियर करूंगी, लेकिन रीड करो। सारे एग्जाम्पल्स आपके कल तक टिप्स पर होने चाहिए, ठीक है बेटा। और सबसे ज़रूरी काम, मेरे चैनल को शेयर करो, लाइक करो, और जिस जिसने सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करो। और एक बच्चा कम से कम अपने दस फ्रेंड्स के पास भेजे और अपने दस फ्रेंड्स से सब्सक्राइब करवाए, ताकि मुझे भी तो थोड़ी एनर्जी मिले, मुझे भी तो लगे भाई मेरे भी लाखों सब्सक्राइबर है, मैं भी इतनी मेहनत कर रही हूँ तो मुझे भी तो उसका रिवार्ड चाहिए ना बेटा। हाँ, तो आप जल्दी जल्दी ये वाला काम करो। तो तब तक के लिए हम मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। टाटा बाय बाय, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और पढ़ते रहिए।